जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार dj sir classes पर। और हम लोग पढ़ रहे हैं दिल्ली पुलिस के अंदर आए हुए आपके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं उन्हें डिस्कस कर रहे हैं। आज जो मैं आपके साथ तीसरा सेट पेपर डिस्कस करने जा रहा हूं, इससे पहले मैंने दो आपके सेट पेपर आपके साथ डिस्कस कर लिए और मेरा मानना यह है कि एग्जाम से पहले आप इन सेट पेपर को जरूर लगा के जाइए। अगर आपको दिल्ली पुलिस एग्जाम के अंदर, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के अंदर 15 में से 15 नंबर चाहिए, मतलब 15 में से 15 पक्के करने ना, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सेट आप एग्जाम से पहले जरूर लगाइएगा, ठीक है ना। आज हम लोग आपके पास क्या तीसरा सेट डिस्कस करने जा रहे हैं और ये जो आपके पास पेपर लगा था ना, इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि आपके क्या है 27, ये आपके हम्म तो ये आपके पास लगा था 27/11/2000 आपके 20, ठीक ना। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा का पेपर है, है ना। और सारे क्वेश्चन हम लोग आपके डिस्कस करेंगे, 15 के 15 क्वेश्चन। और मैं सकता हूं कि मैं मानता हूं कि भाई इन क्वेश्चंस को आप करोगे ना तो 15 में से 15 नंबर तो आपके पक्के हो जाएंगे, ठीक ना। तो फटाफट क्लास से जुड़ जाइए और जो है फिर हम इस क्लास को आपके स्टार्ट करते हैं। फटाफट जो है आपके पास पहला क्वेश्चन आपके सामने आ भी चुका है। वैसे तो आपसे बोल रहा है कि एक व्यक्ति ने अपनी यात्रा का पहला भाग जो है वो 160 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरा भाग जो है वो 240 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय किया, ठीक है। वह अपने गंतव्य तक कुल जो है 3840, कुल आपके 3840 किलोमीटर की दूरी को 20 घंटे में तय करता है, है ना, 20 घंटे में तय करता है। दूसरे भाग की दूरी कितने घंटे में पूरी की गई, ये आपको बताना था इस क्वेश्चन के अंदर, है ना। मतलब टाइम एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। अच्छा, कल जो अपन ने सेट लगाया था ना, उस सेट के अंदर भी आपके पास समय दूरी और चाल वाला प्रश्न जो है एक आया था। तो इसका मतलब आपने समय दूरी चाल बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ के जाना है। मैंने कल भी आपके साथ डिस्कस किया था कि टाइम एंड डिस्टेंस में तीन चैप्टर हैं जो आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ के जाना है। तो समय दूरी वाला, एक आपके प्रॉब्लम बेस्ड ऑन ट्रेन और एक आपके नाव धारा वाला, है ना। ये आपको क्या है, तीन चैप्टर का एक कॉम्बिनेशन होता है, ये पढ़कर जाना है। चलिए, तो आप देखो यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, गति दे रखी है, गति आपको दे रखी है। और गति आपके पास क्या है, एक तो दे रहा है 160 और दूसरा आपको दे रहा है 240। अच्छा देखो, सिंपल हम अगर बात करते हैं ना यहाँ पर, तो देखो डिस्टेंस जो होता है वो क्या होता है, एस इंटू टी, है ना। डिस्टेंस जो होता है वो होता है एस इंटू टी। तो अभी आप देखो डिस्टेंस का स्पीड के साथ सीधा रिलेशन, डिस्टेंस का टाइम के साथ सीधा रिलेशन है, लेकिन देखो स्पीड का टाइम के साथ रेसिप्रोकल है, है ना, विलोम संबंध है, अपोजिट रिलेशन है। मतलब अगर आपने स्पीड बढ़ाई तो निश्चित दूरी तय करने में आपको कम समय लगेगा, और अगर आपने आपके क्या है स्पीड को कम किया तो वही निश्चित दूरी तय करने में आपको ज्यादा समय लगने वाला है। तो अगर मान लो मैं यहां से स्पीड का रेशो निकालता हूं और उसका उल्टा कर देता हूं तो वो टाइम का रेशो आ जाएगा।
ठीक है, बस कुछ मत करो, ये आपके पास क्या है, आउट करो इसको, तो आठ से आपके पास दो बार और ये आपके आठ से कितना, तीन बार। ये आपके पास अनुपात जो आया है ये स्पीड का अनुपात आया है, है ना। अब आपने क्या कहा कि स्पीड और टाइम के बीच में तो रेसिप्रोकल है, तो अगर मैं यहाँ से टाइम का रेशो निकालूंगा तो क्या आ जाएगा, तीन और दो। टाइम का अगर मान लो निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन और दो। चलो ठीक है, ये आपके टाइम का अनुपात आ गया। अच्छा बताओ, जो समय इन्होंने लिया है, है ना, उसका आनुपातिक योग कितना है, बोले पांच, है ना, आनुपातिक योग कितना है, बोले पांच। अब आप देखिए कि आनुपातिक योग अगर पांच है तो ये टोटल टाइम ले कितना रहे हैं, बोले बीस घंटे, है ना। तो आप देखना अगर ये पांच अनुपात पे बीस घंटे ले रहे हैं तो एक अनुपात पे आपके चार घंटा लेंगे, बोले यस सर, एक अनुपात पे चार घंटा लेंगे। तो आप बताइए दो अनुपात पे कितना लेंगे, बोले दो अनुपात पे आठ घंटे का समय लेंगे। तो इसका मतलब जो आपके पास ये दूरी थी अड़तीस सौ चालीस, इस अड़तीस सौ चालीस का दूसरा हिस्सा तय करने में आपके जो कि दो सौ चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आठ घंटे का समय लगेगा, है ना। तो ये वाला विकल्प जो है आपका राइट होगा, बाकी वाले विकल्प जो है वो गलत हो जाएंगे। क्लियर, ये पहला क्वेश्चन था। तो अभी आपको पता लग गया कि एग्जाम हॉल में जाने से पहले अगर आपको मैथमेटिक्स में पंद्रह में से पंद्रह पक्के करने हैं तो ये वाला चैप्टर पढ़ के जाना है ना। इसके बाद देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड। किसी वस्तु का अंकित मूल्य आपके पांच हजार रुपए है, इस पर क्रमशः पंद्रह परसेंट, दस परसेंट और अठारह परसेंट के तीन क्रमिक छूट दी गई है, तो उस वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। और विक्रय मूल्य यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं और आपको निकालना है। चलो ठीक है, आप बताओ यहाँ पर आपको अंकित मूल्य क्या दे रखा है, बोले अंकित मूल्य, अंकित मूल्य आपके पास कितना है, पांच हजार रुपए का अंकित मूल्य है, है ना। पांच हजार रुपए का आपके पास क्या हो गया, अंकित मूल्य हो गया। अब इस पर डिस्काउंट कितना लगा, बोले एक तो ये लगा, एक ये लगा और एक ये लगा। अच्छा डिस्काउंट जब आप पढ़ते हो तो आप बोलते हो डिस्काउंट में क्रम का कोई फर्क नहीं पड़ता, तो अभी अपन क्या करते हैं अपने क्रम से निकाल लेते हैं। सबसे पहले मैं दस दस परसेंट का डिस्काउंट देना पसंद करूंगा, है ना। दस परसेंट का डिस्काउंट दे दो आप तो, तो दस परसेंट का डिस्काउंट कितना होगा, बोले इसका टेन परसेंट कम कर दो तो पांच हजार का टेन परसेंट कितना होगा, बोले गुरुजी आपके पास क्या है पांच सौ, पांच सौ इसमें से जैसे ही कम करोगे ये वैल्यू आके रुकेगी चार सौ पचास, सॉरी चार हजार आपके पास क्या है पांच सौ। अब चार हजार पांच सौ आपके पास क्या है, ये हो गया, मतलब एक डिस्काउंट लग चुका है। अब डिस्काउंट आपको किसका देना है, एक तो डिस्काउंट ये वाला देना है और एक डिस्काउंट आपके क्या है ये वाला देना है, दो डिस्काउंट आपने और देने हैं, है ना। अब देखो यहाँ पर मैं पंद्रह परसेंट का एक डिस्काउंट और देना चाहता हूँ, पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट एक और दे दो इसके अंदर, है ना। पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दोगे तो पहले तो दस परसेंट का डिस्काउंट दे दो, तो ये आपके पास कितना हो गया चार सौ पचास, है ना। टेन परसेंट का डिस्काउंट कितना हो गया, चार सौ पचास। अच्छा बताओ, इस टेन परसेंट के डिस्काउंट का यदि आधा करोगे तो आपको पांच परसेंट मिल जाएगा। बोलोगे यस सर पांच परसेंट मिल जाएगा। तो इसका आधा कर दो ना यार, ये आपके आधा करोगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस। और टोटल डिस्काउंट कितना हो जाएगा, टोटल डिस्काउंट हो जाएगा सिक्स सेवन फाइव, छह सौ पिचहत्तर का टोटल डिस्काउंट आपके पास हो जाएगा। तो लो साहब दूसरा डिस्काउंट भी बहुत ही प्यार से दे दिया मैंने यार, है ना। और ये आपके पास कितना हो जाएगा, ये माइनस आपके सिक्स सेवन फाइव, है ना। तो यहां से क्या बचेगा, यहां से बचेगा आपके पास पच्चीस और इधर की तरफ आपके पास चार, तो चौदह में से छह जाएगा तो आपके पास कितना अड़तीस, और ये आपके पास तो अड़तीस पच्चीस आपके पास अभी आ गया। अब आप देखना ये अड़तीस, अगर ये दो डिस्काउंट होते ना तो अड़तीस पच्चीस में बिकने के लिए तैयार थी ये। अगर ये दो ही डिस्काउंट होते तो अड़तीस पच्चीस में बिकने के लिए तैयार थी ये, लेकिन इसमें एक डिस्काउंट और पड़ा हुआ है अठारह परसेंट, है ना। अभी एक डिस्काउंट और पड़ा हुआ है अठारह परसेंट का। तो आप बताओ सौ परसेंट आपके पास अगर ये है और अठारह परसेंट आप छोड़ रहे हो, है ना, तो अभी आप निकाल कितने में रहे हो, तो आप बोलोगे सर इसको निकाल रहे हैं हम लोग बयासी परसेंट। कितने में निकाल रहे हैं हम आपके बयासी परसेंट में। तो इसका अगर मैं बयासी परसेंट निकाल लूं तो इसका सेलिंग प्राइस आ जाएगा ना। आपसे क्या पूछ रहा है, उस वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा, है ना, तो इसका सेलिंग प्राइस आ जाएगा। बोले यस सर इसका सेलिंग प्राइस आ जाएगा, है ना। अगर आप ये निकालते हो तो इसका सेलिंग प्राइस आ जाएगा। अब आप बताओ इसका सेलिंग प्राइस निकालते हैं, है ना। अब एक तरीका तो क्या है कि मैं इसका कैलकुलेशन लगाऊं, है ना, और आपकी क्या है, अगर मैं कैलकुलेशन नहीं लगाना चाहता ना, तो हम देखो एक बात तो क्लियर हो गई आपकी यहाँ से कि जो भी वैल्यू आ रही है ना ये तो नहीं आ रही, कल देखने से साफ पता लग गया, कटने जैसी स्थिति बन नहीं रही है पूरी पूरी, तो इसका मतलब ये दो वैल्यू तो नहीं आ रही अभी आपकी, या तो ये आएगी या फिर ये वैल्यू आने वाली है, है ना। तो चलो अभी हम देखो यहाँ पर बात करते हैं अपन इस जगह पर और इस जगह पर, इस जगह पर और इस जगह पर हम क्या कर रहे हैं, एक डिजिटल सम अप्लाई करते हैं। अभी अगर मान लो मैं या तो कैलकुलेशन लगाऊंगा और या फिर आपके पास क्या है, मैं डिजिट सम से आपके इस क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा। देखो छह और तीन कितना हो गया, नौ, है ना। अच्छा पांच और तीन आपके पास आ, ये आपके पास कितना हो गया, पांच और तीन आठ और एक नौ, तो इसका मतलब इसका डिजिट सम जीरो आ गया, क्लियर। अब आप देखो जरा इसको देखने से क्या इसका डिजिट सम जीरो आ रहा है, है ना। तो आप देखना इसका डिजिट सम हम अगर देखें तो ये आपके पास कितना हो जाएगा सात, ये हो जाएगा आपके पास सात, सात तीन दस, दस और आपके पास क्या है आठ अट्ठारह, अठारह आपके पास नौ, जीरो। यस डिजिट सम आपके पास जीरो आ रहा है। अच्छा तो इसका डिजिट सम आपके पास क्या जीरो आ रहा है क्या, इसका डिजिट सम आपके पास ये और सात और दो नौ आपके पास क्या है जीरो, और सात और पांच आपके पास क्या है।
आठ, तो इधर की तरफ आठ आ रहा है और इधर की तरफ आपके पास क्या है, जीरो आ रहा है। तो इसका मतलब अगर डिजिट सम हम लगाएं इसके अंदर तो आपके ये वाला विकल्प जो है वो राइट हो जाएगा, है ना, ये वाला विकल्प आपके राइट हो जाएगा। दोबारा देखना, एक बार फिर देख लेते हैं अपन। छह और तीन आपके पास नौ आउट हो गया, है ना। इधर देखो आपके पास कितना, पांच और तीन आठ और एक नौ, तो इसका डिजिट सम जीरो हो गया। इधर की तरफ देखो यहाँ पर छह और तीन नौ जीरो, और ये आपके पास क्या है जीरो, पांच और तीन आठ, आपके पास कितना आठ आ गया, तो इधर की तरफ से आठ आ जाएगा। और यहाँ पे क्या जीरो आ रहा है, तो आप बोलोगे सर आपके पास क्या दस, और ये आपके पास कितना हो गया आठ, दस और आठ अठारह, अठारह मतलब आपके पास नौ, नौ का मतलब जीरो, इसको किससे गुणा करोगे तो वैल्यू जीरो आ जाएगी। इसका मतलब ये वाला विकल्प आपके राइट होगा, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं अपन। इसके बाद देखना हम आगे देखते हैं, यहाँ पर एक आयताकार भूखंड की लंबाई जो है उसकी चौड़ाई से पंद्रह मीटर अधिक है, है ना। एक आयताकार भूखंड की लंबाई उसकी चौड़ाई से पंद्रह मीटर अधिक है। यदि भूखंड के चारों ओर बाड़ बाड़ लगाने का लागत जो है सोलह पॉइंट पचास प्रति मीटर की दर से आपके पास कितना है चार हजार नौ सौ पचास रुपए है, तो भूखंड की लंबाई ज्ञात कीजिए। आपको भूखंड की लंबाई निकाल के बतानी है। तो चलो ये आपके पास क्या है, एक भूखंड है, इसकी लंबाई मान लेते हैं आपके पास क्या है एक्स है, तो चौड़ाई आपके पास कितनी हो जाएगी आपके पंद्रह मीटर अधिक, नहीं चौड़ाई पंद्रह मीटर अधिक, लंबाई से आपके पास चौड़ाई पंद्रह, लंबाई जो है चौड़ाई के रेस्पेक्ट में पंद्रह मीटर अधिक है, तो ये आपके पास हो जाएगा एक्स माइनस के आपके पंद्रह हो जाएगा, है ना। अब आप देखना अगर मैं आपके इसके अंदर बाड़ लगाना चाह रहा हूं और बाड़ का खर्चा आपके पास इतना आ रहा है इस दर से, है ना, तो अगर मैं आपके पास क्या इस खर्चे में इस दर का भाग लगाऊंगा तो मेरे को क्या मिलेगा? आप बोलोगे साहब अगर खर्चे में दर का भाग लगा दोगे ना तो आपको परिमाप मिल जाएगा, पैरीमीटर मिल जाएगा, है ना। और पैरीमीटर होता क्या है? पैरीमीटर होता है ट्वाइस एल प्लस बी, है ना, ट्वाइस एल प्लस बी, ये आपके पास इसका होता है पैरीमीटर। अब आप समझना बात को, देखो मैं क्या कर रहा हूं, मैं कर रहा हूं आपके इस फोर नाइन फाइव जीरो में आपके पास सोलह पॉइंट पांच का भाग लगा रहा हूं। बेसिकली मैं क्या निकाल रहा हूं यहाँ से, पैरीमीटर निकाल रहा हूं, है ना। तो बस कुछ मत करो, आपके पास क्या है इसको कर दो। तो यहां से आप देखना ये दशमलव हटाओ, ये दशमलव हटाते से यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगा, एक जीरो बढ़ जाएगा। अब आप देखो इधर से हम देखते हैं आ, तीन, तीन से गुणा करते हैं, देखो इसको तीन से आउट हो रहा है कि नहीं हो रहा, तीन पंचे पंद्रह, है ना, और आपके पास तीन छह अठारह एक उन्नीस, और आपके पास तीन और चार, तीन से जा रहा है यार ये, है ना। तो ये आपके पास कितना हो गया तीन सौ, क्लियर। तो यहाँ पर आपके पास क्या है तीन सौ जो है इसका पैरीमीटर आ गया। अब देखो तीन सौ परिमाप के एक आयताकार भूभाग को जब सोलह पॉइंट पचास से गुणा किया होगा तो उसका खर्चा जो है वो चार हजार नौ सौ पचास रुपए आया होगा, है ना। तो इसका मतलब पैरीमीटर जो है वो किसके बराबर हो गया, बोले तीन सौ।
चलो आउट कर दो यार, है ना। तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, 150 हो जाएगा। क्लियर। तो यहाँ पर लंबाई और चौड़ाई का योगफल जो है वो क्या आ रहा है, 150 आ रहा है, और बाकी ये विकल्प और जो आपके पास क्या लंबाई के हैं। अब आप बताओ यार, इसमें से अगर मैं आपके 15 कम कर दूं तो इसका सम 150 पे जा रहा है क्या? बोले नहीं गुरुजी नहीं जा रहा, इसका सम 150 पे जा ही नहीं रहा, है ना। अभी इसका जा रहा है क्या? बोले नहीं गुरुजी इसका भी नहीं जा रहा, है ना। 75 की बात कर लो यार, 75 में 75 जोड़ोगे तब 150 आएगा, और 75 में से अगर आप 15 कम कर दोगे तो मरे ही 150 नहीं आ रहा, है ना। इसलिए आपके पास क्या ये भी गलत विकल्प है। अब आपके राइट विकल्प कौन सा बचा, ये वाला विकल्प। आपको यकीन नहीं आता तो घटाओ इसमें से आपके पास 15 और फिर जोड़ो आपके पास उसको, तो दोनों आपके 150 आके रुकेंगे, है ना। तो ये वाला विकल्प जो है राइट विकल्प होगा। I hope ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। और मेंसुरेशन, कल भी मेंसुरेशन से एक क्वेश्चन देखने को मिला था, मतलब भिड़ते से ही आपके क्या है समलंब चतुर्भुज का क्वेश्चन आया था। और यहाँ पर भी देख लो एक मेंसुरेशन का आपके साधारण सा प्रश्न आया। और मैंने आपसे क्या कहा था कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल परीक्षा में जाने से पहले मेंसुरेशन के सारे के सारे फॉर्मूलाज आपको याद होने चाहिए, है ना। तो अगर आपने याद नहीं किए हैं, आज की रात फॉर्मूले के नाम, है ना, आज की रात आज की रात जो है वो मेंसुरेशन के सूत्रों के नाम कर दो और सारे के सारे सूत्र याद कर लो, ठीक है ना, कांस्टेबल बन जाओगे। चलो आगे बातें करते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर फोर, एक मोटरसाइकिल की पेट्रोल से पूरी भरी टंकी 30 दिनों के लिए पर्याप्त है। बहुत बढ़िया बात है यार, मोटरसाइकिल जो है उसका टैंक अगर आप फुल भर देते हो ना तो 30 दिनों तक वो चल जाता है। बहुत बढ़िया बात है, इससे अच्छी बात नहीं हो सकती। यदि कोई आपके पास सवार प्रतिदिन 20% ज्यादा पेट्रोल की खपत करता है, है ना, अभी जो लिमिट है उस लिमिट से 25% आपके ज्यादा खर्च करता है, तो आप बताइए आपके क्या है पेट्रोल से भरी पूरी टंकी कितने दिनों के लिए पर्याप्त होगी? ये आपका क्वेश्चन। अच्छा मेरी बात सुनो, 20% का मतलब क्या होता है पहले तो आप मुझे ये बताओ। आप बोलोगे सर 20% का मतलब जो है वो होता है एक बटा पांच। अब बात समझना, देखो क्या कहना चाह रहा हूं मैं। अगर आपके पास क्या है पांच पहले इस्तेमाल करता और अभी एक ज्यादा इस्तेमाल करेगा, क्या कह रहा है बीस परसेंट ज्यादा पर डे, बीस परसेंट ज्यादा, है ना। इसका मतलब क्या है कि अगर पहले पांच यूज कर रहा था तो अभी एक ज्यादा यूज करेगा, तो अभी वर्तमान में छह यूज करेगा या नहीं करेगा? बोले यस सर छह यूज करेगा। अब आप समझना, पहले पांच बोला था यूज करने के लिए, लेकिन अभी भैया जी छह यूज कर रहे हैं, है ना। अभी पहले पांच बोला था और भैया जी आपके पास क्या छह यूज कर रहे हैं। तो अभी आप बताओ अगर यहां पर आपके पास क्या ये है उपयोग, ये है उपयोग, या यूं कह सकते भी इस्तेमाल कर रहा है किस तरीके से। तो अगर दिन की बात करूं तो आप मुझे खुद बताओ यार, अगर आप पर डे कंजप्शन ज्यादा कर रहे हो फ्यूल का, तो रेस्पेक्टिवली वो कम दिन चलेगा। बोले हाँ सर, अगर कम यूज करोगे तो ज्यादा दिन चलेगा, अगर आप ज्यादा यूज करोगे तो कम दिन चलेगा। तो यहाँ पर इसकी खपत के हिसाब से इसको चलने के दिनों का अनुपात रेसिप्रोकल में आएगा, है ना। रेसिप्रोकल अनुपात कितना हो जाएगा, बोले सर इसका उल्टा कर दो, विलोम आ जाएगा। तो ये आपके पास आएगा छह और ये आपके पास हो जाएगा पांच। अब आप मुझे बताओ ये आपके पास क्या है, छह है, मतलब पांच के हिसाब से चलाता तो आराम से तीस दिन चला देता, इसने खुद नहीं कहा है। ये देखो स्टार्टिंग में चिपका रखा है इस जगह पे, है ना। तो आप बताओ एक आपके यूनिट का मतलब कितना हो जाएगा, बोले एक यूनिट का मतलब पांच हो जाएगा। तो बताओ पांच यूनिट का मतलब कितना हो जाएगा, बोले गुरुजी पांच यूनिट का मतलब पच्चीस हो जाएगा। तो आंसर क्या आएगा, बोले ट्वेंटी फाइव, है ना। अगर ये twenty percent expenses per day आपके बढ़ा रहा है ना, तो इसका मतलब क्या है, ये जो आपके टैंक जो तीस दिन तक चलता था अभी तीस दिन नहीं चलेगा, तीस दिन से कम दिन चलेगा, और आपके पास आंसर जो होगा वो आपके पास ये, ठीक है। ये गलत विकल्प है और ये वाला विकल्प हमारा राइट विकल्प। आगे बात करें, है ना, वेरी गुड। चलो क्वेश्चन नंबर चार हो गया। क्वेश्चन नंबर आपके पास क्या है, पांच। कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा पढ़ना और आपके पास क्या है, जो पढ़ा हुआ है वो याद रखना, है ना। ये बहुत बड़ा टास्क होता है और इसलिए हम कहते हैं कि भी आप सबसे पहले अपने कंटेंट को फिक्स कीजिए, आपने क्या पढ़ के जाना है, कितना पढ़ के जाना है, और जो पढ़ के जाना है वो आपको याद भी रहना है या नहीं रहना। अच्छा पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। लोगों ने आपके क्या है कम पढ़कर भी बहुत बड़े बड़े अचीवमेंट ले लिए, ठीक है ना। और कई लोग ऐसे जिन्होंने अथाह पढ़ा लेकिन अचीवमेंट के नाम पे उनके पास जीरो, ठीक है ना। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर आप दिल्ली पुलिस परीक्षा का फॉर्म भर दिया है और एग्जाम के लिए आप बिल्कुल भरे बैठे हो कि नहीं यार एग्जाम में बैठना है मेरे को, तो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के लिए आपको पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने पड़े, है ना। और जो भी आपके क्लास है सारे की सारे देखिए, इससे पहले के सेट अगर नहीं लगाए हैं वो भी देखिए, दोनों क्लास आपके यूट्यूब पे फ्री पड़ी हुई है, ठीक है। चलो क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर पांच कि दो व्यक्तियों में प्रत्येक को जो है इतना पैसा मिला, तियालीस हजार आठ सौ बानवे, है ना। तियालीस हजार आठ सौ रुपए की धनराशि का एक ऋण जो है तीन वर्षों के लिए दिया गया। बहुत अच्छी बात है, दे दिया, ठीक है ना। जिसमें से एक को तीस परसेंट, तीस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर, ये साधारण ब्याज, साधारण ब्याज की दर पर, और दूसरे को, मतलब जो सेकंड वाला है ना, दूसरे को आपके पास क्या है से संयोजित होने वाली तीस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर। अच्छा, एक को तो सिंपल इंटरेस्ट दे रखा है और एक को आपके कंपाउंड इंटरेस्ट। ध्यान देने वाली बात यह है, एक का तो सिंपल इंटरेस्ट है और दूसरे का कंपाउंड इंटरेस्ट है, भुगतान करना था, है ना। इस तीन वर्ष की अवधि, इस तीन वर्ष की अवधि में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज की तुलना में प्राप्त साधारण ब्याज कितने आपके पास क्या है प्रतिशत, कितने प्रतिशत जो है आपके पास क्या है कम होगा।
ये आपका क्वेश्चन है, है ना। अच्छा मेरी बात सुनो, इसने पैसा जो है वो तो फिक्स दिया है, आप समझना इस प्रश्न में, इसने पैसा आपके पास क्या फिक्स दिया है, दोनों को तीन साल के लिए ही दिया है, हिसाब भी तीन साल बाद करवा रहा है, लेकिन दर दर भी फिक्स कर दी इसने, दर भी थर्टी परसेंट ही दे रखी है, बोले थर्टी परसेंट है हमारे पास, है ना। लेकिन एक से क्या बोल रहा है, बोले एक से तो बोल रहा है कि सिंपल इंटरेस्ट, और दूसरे से क्या बोल रहा है कि दूसरे से बोल रहा है कि कंपाउंड इंटरेस्ट लूंगा। अब आप बताओ, अगर तीस प्रतिशत आप साधारण ब्याज ले रहे हो वार्षिक, तो तीन साल में तीस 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 नब्बे परसेंट का इंटरेस्ट बनेगा, है ना। तो ये आपके इंटरेस्ट कितना आया, नब्बे परसेंट का इंटरेस्ट बनेगा, है ना। और अगर मान लो आप कंपाउंड इंटरेस्ट ले रहे हो तो बोले कंपाउंड इंटरेस्ट ले रहे हैं तो सर ये आपके पास क्या है, थर्टी परसेंट, हिसाब लगाना पड़ेगा यार थर्टी परसेंट है ना। तो ये थर्टी परसेंट आप ब्याज ले रहे हो ना, तो इसका मतलब आपके पास क्या है, एक साल की बात करें, इसका मैं भिन्न बोलूं तो इसका भिन्न हो जाएगा तीन बटा दस, है ना। मतलब दस रुपए पे तीन रुपए आप ब्याज लेने की बात कर रहे हो, तो आपके ब्याज कितना हो जाएगा, धन कितना हो जाएगा, बोले तेरह, है ना, तेरह बटा आपके दस हो जाएगा। अब तीन साल की बात कर रहे हैं तो आपको पता है ना पावर ऑफ कंपाउंड कहाँ चली जाती है, वो ऊपर चली जाती है, है ना। तो यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगा, तीन आ जाएगा, और तीन वर्ष बाद आप ये पैसा लो, तीन वर्ष बाद आप इस तरीके से लोगे, है ना। तो तीन वर्ष बाद कितना हो जाएगा, इसकी पावर तीन कर दो, तेरह की पावर आपके पास क्या है तीन, तो तेरह की पावर तीन करते से आपके पास वैल्यू कितनी होगी, वन, आपके पास क्या है two one two one nine और आपके पास सेवन, है ना। तेरह की पावर क्यूब आपके पास टू वन नाइन सेवन, और इसकी पावर क्यूब करोगे तो कितना हो जाएगा एक हजार, है ना, ये आपके पास एक हजार। अच्छा देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इधर ऐसे कर देता हूँ, मैंने दोनों में दस का भाग लगा दिया और ये वैल्यू यहाँ पे निकाल दी। बेसिकली पता है क्या है, मुझे परसेंटेज से कंपेयर करना है यार। यहाँ पर ये बोल रहा है कि तीन वर्ष की अवधि में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज की तुलना में प्राप्त साधारण ब्याज कितने प्रतिशत कम होगा। दशमलव के स्थान तक आपको शुद्ध वैल्यू देनी है, अप्रोक्सीमेट वैल्यू देनी है ना, इस तरीके से का क्वेश्चन है। तो अभी आप देखो मुझे परसेंटेज वैल्यू से कंपेयर करना है दोनों का, तो मुझे परसेंटेज चाहिए, इसलिए मैंने एक हजार पे कंपेयर करूंगा तो प्रतिशत थोड़ी आता है। सौ पर किया गया हिसाब किताब प्रतिशत कहलाता है, तो फिर मैं सौ पर हिसाब किताब करना चाह रहा हूँ। एक हजार को सौ में बनाने के लिए मैंने दस का भाग लगा दिया, ऊपर भी दस का भाग लगा दिया। अब देखो सौ के मुकाबले में कहाँ चला गया ये, आप बोलोगे गुरुजी सौ के मुकाबले में ये आपके पास one one nine point seven आपके पास क्या बढ़ गया, सौ के मुकाबले में आपके पास कितना बढ़ गया, एक सौ आपके उन्नीस पॉइंट सात बढ़ गया। और चूंकि सौ के मुकाबले में बढ़ा है तो इसको क्या परसेंटेज बोल सकते हैं? बोले गुरुजी ये भी कोई कहने की बात है, है ना। सौ पर किया गया हिसाब किताब प्रतिशत कहलाता है, तो पक्की बात है ये एक सौ उन्नीस पॉइंट सात प्रतिशत आपके कंपाउंड इंटरेस्ट आया होगा। मूलधन, जो मूलधन वो पड़ा हुआ है, है ना, ये आपके पास कितना हो गया वन वन नाइन पॉइंट आपके सेवन परसेंट।
अभी क्या बोल रहा है कि भैया कितना कम मिला इसके रेस्पेक्ट में, है ना। तो आप बताओ अगर मैं यहाँ बोलूं तो यहाँ कमी कितनी आ रही है, तो आप बोलोगे साहब दस तो इधर से, उन्नीस उधर से, उनतीस, तो ये आपके पास उनतीस पॉइंट सात है ना, उनतीस पॉइंट सात आपके कम मिल रहा है, है ना। किसके मुकाबले, बोले इसके मुकाबले वन वन नाइन पॉइंट आपके पास सेवन के मुकाबले, और इसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर दो, आपका काम हो जाएगा, है ना। तो यहाँ से आपके पास क्या है, वैल्यू कितनी हो जाएगी यार, ये हो जाएगी टू नाइन सेवन जीरो जीरो और आपके वन वन नाइन और आपके पास सेवन। भाग लगाओ ठंडा पानी पी के बिल्कुल, है ना। तो आप भाग लगाओगे तो आपके पास वैल्यू जो है वो आपके रुक जाएगी। ऐसे देखो यहाँ पे बोला हुआ है लगभग, है ना, लगभग अप्रोक्सीमेशन जहां आ जाता है ना वहां पर आपके पास क्या है, डेसिमल जो है मतलब आंकिक योगफल नहीं लगता है, है ना। तो आपको भाग लगाना पड़ेगा यार यहाँ पे। अब आप देखो इधर की तरफ हम बात करते हैं, इसका आप भाग लगाओगे तो ये भाग सबसे पहले तो जा रहा है आपके पास डबल बाईस सौ, दो बार जा रहा है, है ना। आपके पास क्या है, दो बार जा रहा है, सब में दो आ रहा है, कोई मतलब ही नहीं आ रहा है, है ना। अभी आप देखो यहाँ पर हम बात करते हैं टू टू नाइन सेवन जीरो, सिर्फ इतना ही लिया है मैंने, है ना, उनतीस सौ सत्तर, और ये दो बार जा रहा है तो कितना हो जाएगा, दो सत्ते चौदह, दो नाम अट्ठारह और दो एक कम दो और एक आपके पास तीन और ये दो, है ना। अभी आप देखो यहाँ पर कितना हो जाएगा, छह, और ये सोलह में से नौ तो सात, और इधर की तरफ आपके पास क्या है, आठ में से तीन तो पांच, ठीक है, और ये वाला जीरो, ये वाला जीरो उतार दिया इधर की तरफ, ठीक है। अभी देखो ग्यारह चौक, है ना, चौवालीस, पांच से ज्यादा हो जाएगा, ग्यारह पंजे पचपन हो जाएगा ना, तो चार बार जा रहा है, और चार बार जा रहा है, इट मीन्स आपके पास ये वाला विकल्प आपके राइट होगा। बेसिकली पता है यहाँ तो इसने गड़बड़ कर दी थी ना, तो मुझे दो बार तो भाग लगाना ही पड़ेगा इसका, है ना। तो ये उत्तर आपके पास क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, और बाकी विकल्प ऑटोमेटिकली गलत हो गए, ये वाले विकल्प आपके पास गलत हो गए। क्लियर। तो चलो आगे बात करते हैं अपन, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छह, ए और बी प्रत्येक ने समान धन राशि तीन वर्षों के लिए क्रमशः पांच प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज और वार्षिक रूप से संयोजित होने वाली चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर ऋण लिया। अच्छा वापस दो ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन तो गौर से, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट दोनों इन्वॉल्व है, है ना। और इस वाले क्वेश्चन में भी यार कुछ इसी तरीके का सिनेरियो बना है, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट दोनों आपके पास क्या है। इसका मतलब पता है क्या है, एग्जाम हॉल में घुसने से पहले अगर आपने आपके पास क्या है सिंपल इंटरेस्ट और आपके पास क्या है कंपाउंड इंटरेस्ट, ये दोनों चैप्टर ढंग से नहीं पढ़े ना भैया, अभी से पढ़ लो। एग्जाम में जाने के बाद आप ये बोलोगे काश मैंने कंपाउंड इंटरेस्ट ढंग से पढ़ा होता, काश मैंने सिंपल इंटरेस्ट ढंग से पढ़ा होता। और dj sir classes के यूट्यूब चैनल पर आपके ये जो चैप्टर है वो मिल रहे हैं, कंपाउंड इंटरेस्ट वहाँ चल रहा है, सिंपल इंटरेस्ट में पढ़ा चुका हूँ बहुत बढ़िया तरीके से, है ना। आप सारे वीडियो देख सकते हो, ठीक है ना, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, है ना, वीडियोस में भी अवेलेबल है, लाइव सेशन में जाना, लाइव सेशन में लिए हुए सारे के सारे। चलो अभी हम बात करते हैं यहाँ पर तो पांच ए और बी ने समान धनराशि तीन वर्षों के लिए क्रमशः पांच प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज और वार्षिक रूप से संयोजित होने वाली चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर ऋण लिया। भुगतान के समय ए की तुलना में बी को आपके चार सौ सत्ताईस रुपए अधिक देना पड़ा, है ना। ए का तो सिंपल इंटरेस्ट है और बी का कंपाउंड इंटरेस्ट है, तो बी को ज्यादा देने पड़ेंगे यार, कंपाउंड इंटरेस्ट तो वैसे ही भारी पड़ता है, है ना। बी के द्वारा आपके बी के द्वारा ऋण ली गई धनराशि और भुगतान किया गया ब्याज रुपए में ज्ञात कीजिए, है ना। बड़ा भारी भरकम क्वेश्चन है यार, एक आंकड़े की जगह दो आंकड़े पूछे हुए, है ना। चलो खैर कोई ना, यहाँ निकालते हैं। अब आप मुझे एक बात बताओ, अगर ये सिंपल इंटरेस्ट होता है ना, तो पांच प्रतिशत पांच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर, आप किताब लगा रहे, पांच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर तीन साल के लिए जो मैं आपके पास ब्याज बनेगा वो बनेगा आपके पंद्रह प्रतिशत, पांच परसेंट पांच परसेंट पांच परसेंट। साधारण ब्याज वो होता है जो हमेशा मूलधन पर लगता है, क्योंकि मूलधन नहीं बदल रहा है तो ब्याज क्या लगेगा, बोले मूलधन का पंद्रह प्रतिशत ब्याज लगेगा। तो ये आपके पास पंद्रह परसेंट आपके। अब देखो पांच परसेंट का मतलब क्या होता है, बोले पांच परसेंट का मतलब होता है आपका आपके एक बटा बीस, तो पंद्रह परसेंट उसका तीन गुना हो गया, पांच को तीन से गुणा करोगे ना तो पंद्रह हो जाएगा, है ना। तो आपके पास एक बटा बीस को तीन से गुणा करोगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, तीन बटा बीस हो जाएगा। तो आप देखो ये पंद्रह परसेंट का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन दे रहा हूँ यार मैं आपको, तो बेसिकली ये आपके पास कितना हो जाएगा, तीन बटा बीस, ये आपके पास क्या होगा, तीन बटा बीस। तो जो भी मेरा इंटरेस्ट है वो मूलधन का तीन बटा बीस है। अगर आपको बात समझ में आ रही है तो बहुत बढ़िया, नहीं आ रही है तो और बढ़िया, है ना। जो भी मेरा मूलधन है, आप देखो बीस बीस और आपके पास तीन जो है वो इंटरेस्ट, तो बेसिकली तीन बीस का कितना है, बोले आपके पास क्या है बीस बटा तीन बटा बीस। ये मेरा क्या हो गया, सिंपल इंटरेस्ट का हिसाब किताब हो गया। अब कंपाउंड इंटरेस्ट की तरफ चलते हैं। कंपाउंड इंटरेस्ट भी आपके रेट ऑफ इंटरेस्ट तो सेम ही है और पांच परसेंट ही ले रहे हो तुम, है ना। तो आपके पास क्या है, पांच प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से। अच्छा मुझे बताओ यार, पांच परसेंट का मतलब अभी अभी आपने मुझसे कहा कि एक बटा बीस होता है, तो हर बीस रुपए पे आप एक रुपए का इंटरेस्ट लोगे तो पैसा कहाँ चला जाएगा, बोले गुरुजी पैसा पहुंच जाएगा इक्कीस बटा आपके पास बीस। और तीन साल तक ये क्रिया दोहराने वाले हो तो तीन साल बाद क्या हो जाएगा, बोले तीन साल बाद ये हो जाएगा। कंपाउंड इंटरेस्ट में आपके पास क्या है, पावर ऊपर की तरफ होती है, है ना। तो ये पावर टाइम जो है वो ऊपर चला जाता है और यही कारण है कि कंपाउंड इंटरेस्ट ज्यादा आता है सिंपल इंटरेस्ट के रेस्पेक्ट में, है ना। अब कुछ मत करो, अब आपको एक छोटा सा हिसाब किताब करना है, है ना। आप देखो 21 की पावर आपके पास क्या है, तीन कर दो, इक्कीस इंटू इक्कीस इंटू इक्कीस, आपको आता है तो बहुत बढ़िया, नहीं आता है तो और बढ़िया, है ना। अब मैं बताऊंगा, अगर आता होगा तो आप खुद लिख लोगे। तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास 21 की पावर आपके पास तीन, ठीक ना, ये हो जाएगा नाइन टू सिक्स वन।
कितना हो जाएगा नाइन टू सिक्स वन। और यहां से आपके पास ये जो है ये हो जाएगा आपके पास कितना आठ हजार। अब मुझे बताओ यार, आठ हजार के तुलना में आप यहां पहुंच गए। अच्छा ये आपके पास जो है ना ये मूलधन है, और ये जो हुआ है ये आपके पास अमाउंट है, जिसे हम चक्रवृद्धि आपके चक्रवृद्धि आपके पास क्या मिश्रधन बोलते हैं, ये चक्रवृद्धि मिश्रधन है। तो चक्रवृद्धि मिश्रधन में से हमारा मूलधन यदि मैं घटा दूंगा तो मुझे चक्रवृद्धि ब्याज मिल जाएगा, है ना। और चक्रवृद्धि ब्याज देखो यहाँ से कितना आया, आठ हजार, नौ हजार आप के दो सौ इकसठ, तो ये बारह इकसठ ज्यादा हो गया, है ना। तो ये बेसिकली आपके बारह सौ इकसठ ज्यादा हुआ। और ये बारह सौ इकसठ जो मेरा ब्याज है वो आठ हजार की तुलना में कितना होगा, बोले गुरुजी ये इतना होगा, है ना। बेसिकली मुझे ये थोड़ी चाहिए मिश्रधन मूलधन का कितना होगा, मुझे चाहिए ब्याज मूलधन का कितना होगा, है ना। तो बेसिकली आपके पास क्या है, ये बारह सौ इकसठ जो है वो आठ हजार का इतना होगा, है ना, मूलधन का। क्लियर। अब आप देखो यहाँ पर आपके पास क्या है, ये ब्याज आ गया और यहाँ पर ये ब्याज आ गया, ये दोनों को दोनों है। ये आपके पास क्या है, कंपाउंड इंटरेस्ट में आया है, ये आपके पास सिंपल इंटरेस्ट में आया है, है ना। अब ये खुद कह रहा है कि इसका डिफरेंस जो है इसके बराबर है, तो लड्डू परोस दिया बिल्कुल, है ना। तो बस कुछ मत करो, ये आपके देखो बारह इकसठ, बारह इकसठ बटा आठ हजार, आठ हजार और माइनस आपके पास कितना तीन बटा बीस, इसका फर्क जो है वो कितना दे रहा है, फोर टू सेवन के बराबर दे रहा है, है ना। तो आप मुझे बताओ अगर यहाँ पर भी आपके क्या है आठ हजार होता तो मजा आ जाता ना। बोले हाँ गुरुजी बात तो सही कर रहे हो आप, अगर यहाँ भी आठ हजार होता ना तो मजा आ जाता भिन्न को हल करने में, क्योंकि फिर आठ हजार यहाँ होता और आठ हजार यहाँ होता, बहुत आसानी से हल कर लेते हैं ना। तभी आप बताओ इसको आठ हजार बनाने के लिए क्या मैं चार सौ से गुणा और चार सौ से भाग कर सकता हूँ? आप बोले यस सर कर सकते हो। तो देखो इसको इससे गुणा करते से कितना हो गया, बोले बारह सौ, इधर कितना है बारह सौ इकसठ, तो बारह सौ इकसठ और बारह सौ का डिफरेंस कितना हो जाएगा, बोले गुरुजी इकसठ होगा, है ना। इधर की तरफ करते हैं इस क्वेश्चन, तो ये आपके पास कितना हो जाएगा इकसठ बटा आठ हजार, है ना, ये सॉल्व और इकसठ बटा आठ हजार, और ये किसके बराबर है, बोले फोर टू सेवन के बराबर है। आप देखो इसकी शक्ल बिल्कुल ऐसे लग रही है ना कि इसको सात से गुणा करते से रो पड़ेगा, है ना, सात से कम सात, सात छंग बयालीस, तो ये आपके पास क्या है सात। अभी आपके इसको उठा के इधर लेके जाओ, है ना, जैसे इधर लेके जाओगे सात को आठ से गुणा करोगे तो कितना जाएगा सात अट्ठे छप्पन, और ये आपके पास क्या है तीन जीरो। तो इसका मतलब वे धन जो हमने शुरू में काम पे लगाया था, जो इसने आपके मिसिंग कर रखा था, वो ये है। और अगर वो ये है तो पक्की बात है इसके बगल में जो बैठा हुआ है वो आपके पास क्या होगा, आपका इंटरेस्ट होगा। तो यहां से आपके पास जो है ये, एक मिनट रुको यार, एक मिनट रुको, एक विकल्प और दे दिया इसने, है ना। इधर देखो आपके पास एक विकल्प ये रहा, एक विकल्प आपके पास और पड़ा हुआ है और ये विकल्प आपको ये बताता है कि भैया जी ऐसे नहीं करोगे आप, है ना, गलत बात है, है ना, आपको जो है निकालना पड़ेगा। अब आपसे क्या पूछ रहा है, अधिक तो आपके बी के द्वारा ली गई धनराशि, बी के द्वारा ली गई धनराशि और भुगतान किया गया ब्याज ज्ञात कीजिए। बी के द्वारा ली गई धनराशि और भुगतान किया गया ब्याज ज्ञात कीजिए। तो देखो आठ हजार का मतलब देखो सिंपल इधर देखना, ये तो है जो मैंने आपके लिया है और ये जो आपके पास क्या, सॉरी ये तो वो है जो मैंने भुगतान किया है, मतलब मेरा इंटरेस्ट, और ये है जो मैंने लिया है। अब आप समझो जरा यार कि आठ हजार का मतलब ये आपके पास आठ हजार, आठ हजार का मतलब अगर ये है तो एक का मतलब कितना हो जाएगा, बोले गुरुजी सात, है ना। तो फिर उसके बाद आपके पास क्या, इसका मतलब कितना हो जाएगा, बोले इसको सात से गुणा कर दो ना सर, सात को एक से गुणा करोगे तो सात आएगा। इसका मतलब जो भी ये भुगतान करेगा ना उसके यूनिट प्लेस पे सात पड़ा हुआ है, यहाँ पे जीरो है इसलिए गलत हो जाएगा और यहाँ सात दिख रहा है इसलिए राइट हो जाएगा। That's why पहला विकल्प आपका राइट होगा, बाकी वाले आपके अपने आप गलत हो जाएंगे। ये तो वैसे ही रेस से हट गए यार, ये तो वैसे ही रेस से हट गए, है ना। तो ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, आपको बिना किसी बड़ी कैलकुलेशन के इस क्वेश्चन को अटेंड कर लेना है, है ना, आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बस इसकी आकार, इसकी शक्ल ही थोड़ी सी बड़ी दिख रही है, बाकी ऐसा नहीं है, क्वेश्चन बहुत नॉर्मल है। अगर आपको चीजें समझ में आती है तो, है ना, क्लियर है। चैप्टर पढ़ा हुआ है तो समझ में आएगा, चैप्टर नहीं पढ़ा हुआ है ना सबसे पहले चैप्टर पढ़ो आप, है ना, फिर उसके बाद आप ये सेट पेपर लगाने आना। क्वेश्चन नंबर सेवन, दो संख्याओं का योग जो है वो 26 और उनका अंतर जो है आपके पास 14 है। अच्छा, योग और आपके पास अंतर दे दिया है। यदि बड़ी संख्या के तीन गुने को छोटी संख्या से भाग दिया जाए तो भागफल क्या प्राप्त होगा, है ना। बड़ा मासूम सा क्वेश्चन है और यूं मान के चलो कि आपके कांस्टेबल बनने के सपने में ये क्वेश्चन जो है वो मील का पत्थर साबित होगा। ये क्वेश्चन ऐसा है जो शायद ही हॉल में कोई लड़का गलत करके आएगा, है ना। आपको पता होना चाहिए, बचपन में आपने पढ़ा था कि यदि आपके पास योग और अंतर हो तो दोनों को जोड़कर दो का भाग दोगे तो बड़ी संख्या मिल जाएगी, तो बड़ी संख्या मिलेगी, है ना। और अगर आपके पास क्या है, योग में से अंतर आप घटाओगे और दो का भाग लगाओगे तो छोटी संख्या मिल जाएगी, है ना। ऐसा पढ़ा था आपने, बचपन में पढ़ा था, आपको याद नहीं है, मुझे याद है, ठीक है ना। तो अभी आप देखो इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना होगा, बोले गुरुदेव आपके पास 40 और 40 का आधा करोगे तो कितना होगा, बोले गुरुदेव 20। अच्छा, दोनों को घटा दो यार, है ना, तो दोनों को घटाओगे तो कितना हो जाएगा 12, और 12 का आधा करोगे तो कितना हो जाएगा 6, बोले हाँ 6। अब बताओ इसका तीन गुना करो तो इसका तीन गुना कितना हो जाएगा, बोले गुरुजी इसका तीन गुना 60 होगा, और 60 में जब आप 6 का भाग लगाओगे तो क्या आएगा, बोले गुरुजी 10 आएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, विकल्प जो है चौथा विकल्प आपका राइट होगा, बाकी वाले विकल्प जो है वो गलत हो जाएगा। बेसिकली पूछ क्या रहा है भागफल, है ना। भाग देने पर भागफल क्या आएगा, है ना, तो भागफल पूछ रहा है इसलिए भागफल मैंने निकाल दिया। क्लियर? इसका मतलब क्या है, 2020 में ये क्वेश्चन जो है हर बच्चे ने किया होगा, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता, है ना। और वे सारे के सारे लड़के जिन्होंने ये प्रश्न किया होगा सारे के सारे भी कांस्टेबल होंगे, पता है आपको। चलो क्वेश्चन नंबर आठ, एक किसी काम को 45 दिनों में पूरा कर सकता है, वह टाइम एंड वर्क से भी आपके क्वेश्चन। एक किसी काम को 45 दिन में पूरा कर सकता है, वह 30 दिनों तक काम करता है और फिर काम छोड़ देता है। बहुत बढ़िया बात है यार, है ना। आप बताओ अगर ये ए भाई साहब आपके 45 दिन में काम कर सकते हैं तो पर डे का काम कितना हो जाएगा इनका? बोले पर डे का काम इनका होगा एक बटा पैंतालीस, और 30 दिन तक इन्होंने काम किया, तो वेरी गुड, 30 दिन तो काम कर दिया। कितना काम कर लिया होगा इन्होंने? बोले इतना काम तो कर ही लिया होगा, तो 15 दुनी 15 तिया और आपके पास कितना, दो बटा तीन काम ये कर चुके होंगे। अब आप बताओ एक पूरे काम में से अगर दो तिहाई ये कर चुका है तो फिर एक तिहाई काम शेष बचेगा ना। आप बोलोगे हाँ गुरुजी एक तिहाई काम शेष बचेगा। अब क्या बोलता है ये कि शेष काम पांच दिनों में पूरा करता है। कौन? बी भैया, है ना। ये बी भैया कहीं से आते हैं और बाकी का काम मतलब एक तिहाई काम जो है वो पांच दिनों में कर देते हैं। तो अगर ये काम पूरा होता, पूरा काम कब होता? जब ये तीन से गुणा करते, तो फिर इधर भी तीन से गुणा कर दो, तो ये पूरा काम करते हमारे कितने, पंद्रह दिनों में, है ना। पूरा काम करते पंद्रह दिनों में। और ये पूछ ही रहा है कि अकेले पूरे काम को करने में ए कितने दिन लेगा, तो अकेले पूरे काम को करने में ए जो है वो आपके पंद्रह दिन लेगा। ये विकल्प राइट है, बाकी वाले विकल्प जो है वो गलत हो जाएगा, है ना। ये बिल्कुल मासूम सा प्रश्न था यार, इससे आसान तो क्या हो सकता है, है ना। तो जो भी आपके कांस्टेबल एग्जाम में बैठोगे ना, Delhi Police Constable exam में, बीपी मत बढ़ाना भैया यार अपना, है ना। बीपी बिल्कुल नॉर्मल रखना और मेरी बात याद रखना कि आप जो है बहुत आराम से इस पेपर में पंद्रह में से पंद्रह ला सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। जबरदस्ती किसी के कहे में ना आए, खुद पे विश्वास रखें, थोड़ा बहुत बेसिक मैथमेटिक्स अपना अच्छा कर ले यार, है ना। अभी आप देखो, एक दुकानदार ने एक हजार किलो चावल खरीद कर उसका एक भाग दस प्रतिशत लाभ पर और शेष भाग बीस प्रतिशत हानि पर बेच दिया। ध्यान देने वाली बात है, एक पर आपके पास क्या हुआ, प्रॉफिट हो गया, और दूसरे पर आपके पास क्या हो गया, लॉस हो गया, है ना। अभी पूरे लेन देन में उसे अरे हानि हो गई, फिर से ग्यारह प्रतिशत, दूसरे लेन देन में ग्यारह प्रतिशत की हानि हुई, ओवरऑल आपके पास क्या है, लॉस हो गया। अच्छा, जब ओवरऑल लॉस होता है ना तब ध्यान रखना साइन मैंडेटरी हो जाता है यार, है ना। प्रॉफिट वाले में तो साइन अगर नजरअंदाज कर दोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन अगर तुमने लॉस वाले में आपके पास साइन को ध्यान नहीं दिया ना तो ये क्वेश्चन पता है बेड़ा गर्क कर देता है अगर आप ट्रिक की तरफ चले गए, है ना। अभी आप देखना, आप बताइए चावल की कितनी मात्रा, चावल की कितनी मात्रा किलो में बीस परसेंट हानि पर बेची गई।
लॉ ऑफ एलिगेशन लगाते हैं इसके अंदर, साइन का ध्यान रखते हुए। तो आप इधर देखो यार, एक हजार किलो जो है वो आपने चावल दो हिस्से में बांटे रहे होंगे, एक पर आपके पास टेन परसेंट का प्रॉफिट हो गया। अच्छा, प्रॉफिट मतलब मैं प्लस यूज करता हूं और लॉस मतलब मैं माइनस यूज करता हूं, है ना, ध्यान देने वाली बात। तो अभी आपके पास क्या हो गया, प्लस के टेन परसेंट, दूसरा आपके पास माइनस का ट्वेंटी परसेंट। अभी आपके पास फिर क्या हो गया, लॉस हो गया, इधर देखो ये लॉस हो गया, तो वापस आपके पास क्या है, माइनस के इलेवन परसेंट, है ना। अभी आप देखो इससे इसका फर्क, अब बोलोगे गुरुजी इससे इसका फर्क जो आ रहा है ना वो आ रहा है आपके नौ परसेंट। अच्छा, इससे इसका फर्क निकालोगे, ध्यान रखना एक आपके पास क्या है, जैसे जीरो है, एक जो है वो इधर की तरफ है पॉजिटिव साइड पर, एक इधर है नेगेटिव साइड पर, तो इसका फर्क क्या हो गया, ये फर्क हो गया पूरा का पूरा, तो जुड़ने पर आएगा, है ना। तो अभी आपके पास इसका फर्क कितना हो जाएगा, बोले ट्वेंटी वन परसेंट। आप समझते हो ना फर्क का मतलब, फर्क का मतलब है जैसे आपसे हमारी दूरी, है ना। तो अभी अगर मान लो आप ऑफलाइन में बैठे होते तो ये होती दूरी, अभी आप वहां बैठे हुए हो तो दूरी कहाँ है, वो हो गई दूरी, है ना। तो अभी आपके पास ये फर्क है। तो अभी आप देखो इससे इसका फर्क, बोले जीरो, एक पॉजिटिव साइड पर एक नेगेटिव साइड है, जोड़ दो, ये आपके पास जोड़। अभी इससे इसका फर्क दोनों एक साइड पर है, डिफरेंस निकालना है, घटा दो, ये आपके पास कितना हो जाएगा, नो हो जाएगा, है ना। चिन्ह विन्ह पे ज्यादा ध्यान मत देना आपके। अभी आप देखो यहाँ पर मैं बात करूं तो तीन तिया तीन सत्ते, दूसरा वाला पूछ रहा है, उत्तर वो राइट है जो सात का रिश्तेदार है, छह सात का रिश्तेदार नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो ये आपके पास क्लियर। उत्तर आपके पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सात का निकट रिश्तेदार। और नहीं तो फिर पूरी कैलकुलेशन कर दो, सात और तीन दस। आप देखो दस पर आप ये बांटना चाह रहे हो तो एक अनुपात पे सौ बांटोगे, सात वाले को आप सात सौ देने वाले हो और आपके पास तीन वाले को आप तीन सौ देने वाले हो, तो सात सौ किलो और सात सौ किलो और तीन सौ किलो जो है आपके अलग अलग सेपरेट तरीके से आप बेचने वाले, है ना। तो उत्तर जो है वो क्या हो जाएगा आपके पास, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, मतलब सी विकल्प आपका राइट हो जाएगा। समझ में आया, है ना। तो ध्यान रख लेना, ये आपके पास क्या मिश्रण से, मिश्रण से आपके पास क्या है क्वेश्चन निकल कर आया है, लॉ ऑफ आपके एलिगेशन। अरे यार इससे आसान क्या हो सकता है, निम्नलिखित में कौन सा भिन्न सबसे छोटा है, है ना। और बिल्कुल हलवा रख दिया, हलवा बिल्कुल स्वादिष्ट, इलायची इलायची मार के ऊपर से ड्राई फ्रूट भी डाल रखे हैं, है ना। और जो है यूं समझ लो ये ऐसी चीज है कि किसी को अगर ठंडा और गर्म दोनों एक साथ पसंद है, है ना, तो हलवे के बीच में ऐसे छेद करके ऊपर जो है वो एक आपके पास क्या है, आइसक्रीम का जो आपके स्कूप है वो भी लगा रखा है कि भाई आप आइसक्रीम भी खा सकते हो, आप नीचे गर्मा गर्म हलवा भी खा सकते हो। ड्राई फ्रूट्स तो बहुत सारे डाल रखे हैं इसमें, है ना। आप देखो यार इस क्वेश्चन को गौर से देखो, शक्ल देखो यार, है ना। इसका फर्क कितना आ रहा है, आप बोलोगे गुरुजी एक। इसका फर्क कितना आ रहा है, बोले एक। इसका फर्क कितना आ रहा है, बोले गुरुजी एक। इसका फर्क कितना आ रहा है, बोले एक। इसका फर्क कितना आ रहा है, बोले एक।
अंतर समान है, है ना, और सारी की सारी फ्रैक्शन जो है वो प्रॉपर फ्रैक्शन है। तो अगर आपने फ्रैक्शन वाला चैप्टर बेसिक भी पढ़ा हुआ है ना, तो भी आप इस क्वेश्चन को हिट कर जाओगे। उसमें आपसे कहा गया आता है कि यदि दी गई भिन्न आपके प्रॉपर फ्रैक्शन हो और उनका इंटरवल सेम हो, तो जिसका मैग्नीट्यूड छोटा होगा वो छोटा फ्रैक्शन होगा, जिसका मैग्नीट्यूड बड़ा होगा वो बड़ा फ्रैक्शन होगा। तो आप देखो यहाँ सबसे बड़ा मैग्नीट्यूड ये दिख रहा है, इसलिए ये सबसे बड़ी भिन्न है। सबसे छोटा मैग्नीट्यूड ये दिख रहा है, that's why ये सबसे छोटी भिन्न है, है ना। पूछ क्या रहा है, छोटा कौन सा है, भिन्न सबसे छोटा कौन सा हो जाएगा, ग्यारह बटा बारह, ये विकल्प राइट हो जाएगा और ये विकल्प सारे के सारे गलत हो जाएंगे। लो आगे ना आपके पास पूरे में से पूरे नंबर कटने का सवाल ही नहीं उठता यार। ऐसे क्वेश्चन भी अगर नंबर आपको कटवाते हो, है ना, इन क्वेश्चंस पे भी आप नंबर कटवाते हो, तो तुम यार किस चीज की तैयारी कर रहे हो, तुमको सोचो यार, है ना। मतलब अगर आपने आपके मेरी फ्रैक्शन की शुरू की दो क्लासें भी पढ़ रखी है ना, तो भी इस क्वेश्चन को हिट मार के आ जाओ, है ना। और ऐसे बोलोगे यार भाई साहब, ऐसे ही बोल दो कि कट ऑफ को आपको आसमान पे लेके जाना है, है ना। ऐसे क्वेश्चन कट ऑफ को आसमान पे पहुंचा देते हैं। कोई भी बच्चा क्वेश्चन गलत करके नहीं आएगा, मजा नहीं आया, मजा नहीं आया, थोड़ा थोड़ा सा कठिन क्वेश्चन देना चाहिए था। चलो क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करते हैं। एक विक्रेता ने दो किस्म की चाय ब्रांड ए ए और ब्रांड बी, है ना, क्रय मूल्य पर पंद्रह रुपए प्रति सौ ग्राम, अठारह रुपए प्रति सौ ग्राम की दर से खरीदी और उसका एक निश्चित अनुपात में मिश्रण तैयार किया। ऐसा करते हैं अक्सर दुकानदार कर देते हैं यार। जैसे उदाहरण के तौर पर उनको पता है कि यार बासमती चावल है, जाता है यार एक सौ बीस रुपए किलो के अंदर, तो वो क्या करेंगे, वो एक सौ बीस रुपए किलो वाले चावल के अंदर कोई आपके पास क्या हल्का सा, ज्यादा नहीं, वो तो फिर ज्यादा कंसीडर हो जाएगा, है ना, बहुत कम क्वांटिटी में आपके पास क्या है साठ रुपए किलो वाला या अस्सी रुपए किलो वाला चावल बेच। तो आप बताओ अस्सी रुपए किलो वाले चावल की वो क्वांटिटी अभी एक सौ बीस में चली गई, तो पर केजी पर चालीस का फायदा हो रहा है। क्यों नहीं करेगा यार आदमी, करेगा, है ना। अभी आपके पास क्या है, जो भी इंटेलिजेंट आपके व्यापारी होता है वो ऐसा कर देते हैं और इसी से मिश्रण तैयार होता है। जैसे आप लेने जाते हो ना कि भाई साहब मिक्सचर आपके क्या है, मिठाई पैक कर दो, और बोलता है भाई साहब मिक्सचर का आपके ये लगेगा, और उसमें उठा के पेठे डाल देगा। कोई आपके पास क्या ऐसी जो बंगाली मिठाई डालेगा, रस वाली मिठाई, है ना, तो चाशनी आपके पास क्या सबसे महंगी मिठाई के रेस्पेक्ट में चली जाती है, है ना। तो वहां पर आपके पास क्या है, आप अगर मान लो उससे कहते हो कि नहीं साहब आप ऐसे मत करो, मेरे को तो ये महंगी वाली मिठाई सबसे ज्यादा दो, तो फिर वो भाई साहब ऐसा करो आप तो रहने दो, मैं तो आपको मिठाई दे ही नहीं रहा, बात खत्म हो गया। मिठाई दूंगा तो मेरे हिसाब से दूंगा, और ये जो बंगाली मिठाई है ये डालूंगा इसके अंदर, ये वाली महंगी मिठाई डालूंगा। तो मतलब अगर आप मिठाई के मिश्रण में बारह सौ केजी वाली आपके क्या काजू कतली डलाने की कोशिश कर रहे हो ना, तो वो एक भी पीस नहीं डालने वाला, वो उस व्यापार को वहीं कैंसिल कर देगा।
है ना। वो हाँ अपने फायदे के लिए वो पेठा डाल देगा, सबसे सस्ता पेठा डाल देगा, लेकिन वो महंगी वाली नहीं डालेगा। उसको पता है क्या मतलब आ रहा है यार, चार सौ साढ़े चार सौ रुपए के जी भाव देगा ये, बारह सौ के हाथ मार रहा है मिक्सचर के अंदर, तो फिर मतलब ही नहीं बनता। तो रेंज क्या रखेगा, वो रेंज ये रखेगा साढ़े चार सौ, पाँच सौ, छह सौ और आपके पास क्या है इधर साढ़े तीन सौ, और सबसे सस्ता वो साढ़े तीन सौ वाला तो डालना ही डालना है वो, है ना। तो अभी आप देखो ये आपके पास ब्रांड ए है, ये ब्रांड आपके पास बी है। एक ब्रांड ए पंद्रह में बेचना चाह रहा है, दूसरा आपके पास क्या है अट्ठारह में बेचना चाह रहा है। मैं मिश्रण का नियम लगाऊंगा यहाँ पे, है ना। अब क्या बोल रहा है, उसने मिश्रण को बीस रुपए प्रति सौ ग्राम की दर से बेचकर बीस परसेंट का लाभ कमाया। ध्यान रखना, जब आप ये कंपोजिशन तैयार कर रहे होते हो ना, तब वो आप खरीद पे तैयार कर रहे हो, कॉस्ट प्राइस पे तैयार कर रहे हो। लेकिन ये बीस रुपए जो इसने दिया हुआ है ना, ये बेसिकली ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पर है। कहाँ है? ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पर है, और ये बेसिकली सेलिंग प्राइस है। बीस रुपए प्रति सौ ग्राम बेचकर बीस प्रतिशत का प्रॉफिट ले लिया, मींस ये सेलिंग इवेंट है। तो आप बताओ एक सौ बीस प्रतिशत जो है वो बीस रुपए के बराबर है। मुझे ये निकालने के लिए यहां पर जो चाहिए होता था ना, वो क्या चाहिए होता था, कॉस्ट प्राइस चाहिए होती थी। तो सबसे पहले मतलब इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपने किए हैं ना, तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे कॉस्ट प्राइस रखी जाती थी। यहाँ पे क्या रखा जाएगा, सीपी रखा जाएगा, है ना। तो अभी आप देखो कॉस्ट प्राइस निकाल लो, कॉस्ट प्राइस होती कितनी, सौ परसेंट होती है, है ना। इस बारह को उठा के इधर भेजो नीचे, दस परसेंट हो गया। अभी दस परसेंट का वैल्यू आपके पास ये आ रहा है, तो सौ परसेंट का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो ये आ जाएगा। भाग लगाओ इसके अंदर चार का, तो ये तीन बार चार पंजे बीस, ये पचास हो जाएगा। तो यहाँ जो मान आएगा वो आएगा पचास बटा तीन प्रतिशत। ये प्रतिशत तो नहीं है, है ना, पचास बटा तीन भाग कर लो, है ना, ये वैल्यू आ जाएगा। अब आप देखना ये पचास बटा तीन कॉस्ट प्राइस पर है, है ना, इसका मैं हिसाब किताब लगाने वाला हूँ। पचास बटा तीन कॉस्ट प्राइस पर है। अब आप एक बात बताओ यार, यहाँ पर पचास बटा तीन अगर कॉस्ट प्राइस आया है मेरा, तो यहाँ पर अभी मैं इसका हिसाब लगाऊंगा ना तो वो फ्रैक्शन में चला जाएगा, है ना। मुझे क्या चाहिए कि यहाँ भी तीन चाहिए, यहाँ भी तीन चाहिए, तो आप बताओ लगा लो तीन यार, कहाँ फर्क पड़ रहा है, ये लो अभी तीन से तीन आउट हो जाएंगे, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा पैंतालीस, ये कितना हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा आपके पास चौवन। अब बताओ चौवन से पचास का फर्क कितना आ रहा है, बोले चौवन से इसका फर्क आ रहा है चार, इधर कितना फर्क आ रहा है, बोले पैंतालीस से पचास का फर्क आ रहा है पांच। जो भी आपके पास चीज मिक्सचर आप तैयार करोगे ना, वो चार अनुपात पांच के रेस्पेक्ट में तैयार करोगे। तो ये विकल्प गलत है, ये विकल्प भी गलत है और ये विकल्प भी गलत है। ये वाला विकल्प आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो जो भी आप कंपोजिशन बना रहे हो उसमें चार भाग आप ब्रांड ए डालोगे, पांच भाग ब्रांड बी डालोगे, तब जाकर उसे बीस रुपए पर सौ ग्राम बेचने पर आपको ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा, है ना। क्लियर? तो आप ध्यान रखना ये जो आपके मिश्रण के नियम वाले क्वेश्चन है ना, वो इस टाइप के क्वेश्चन जरूर लगाना, दो चार क्वेश्चन लगा के जाना।
ये सेट पेपर कराने का मतलब ये है कि कम से कम समय में आपको ये पता लग जाए पढ़ना क्या है, क्या पढ़ के जाना है एग्जाम की रात को, है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं यार हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर बारह। एक घनाभ आकार खुली टंकी बाहर से आपके क्या है, ध्यान रखना बाहर से आपके इतने मीटर लंबी और आपके पास इतने मीटर चौड़ी और आपके पास क्या है इतने आ, सेमी ऊंची है, बाहर से, बाहर से देखने, है ना। अभी आपके पास क्या इसकी क्षमता जो है वो इतनी है ना, नौ सौ लीटर की क्षमता है। इसकी दीवारें जो है वो आपके पांच सेंटीमीटर मोटी है, रेस्पेक्टिवली दीवारें जो है वो पांच सेंटीमीटर मोटी है, है ना। इसकी तली, अच्छा तली पांच सेंटीमीटर नहीं है, मैं समझ रहा था पांच सेंटीमीटर मोटी, तो ओवरऑल पांच सेंटीमीटर, है ना। इसकी तली की मोटाई ज्ञात कीजिए। तली की मोटाई आपको बताना है, बाहर से आपने देखा है कि आपके धारिता क्षमता दे दी, नौ सौ लीटर की धारिता क्षमता है, और अब आपको बताना है कि भाई इसकी तली की मोटाई क्या है, ठीक है ना। तली की मोटाई क्या है, बाहर से देखने पे तो इतनी ऊंची दिख रही है, बाहर से देखने पे इतनी ऊंची दिख रही है, क्लियर। अब मुझे एक बात बताओ, अगर ये बाहर से इस तरीके का टैंक नजर आ रहा है और बाहर से मुझे ये नजर आ रहा है, तो आप मुझे बताओ पांच सेंटीमीटर मोटा इधर से होगा, पांच सेंटीमीटर मोटा इधर से होगा, तो आप बताओ दस सेंटीमीटर तो आपके पास ये वैसे ही कम हो गया अंदर से, है ना। दस सेंटीमीटर कम होगा, मतलब दस का मतलब हो गया पॉइंट आपके पास क्या है वन, और पॉइंट वन कम करते से आपके अंदर की माप आपके पास हो जाएगी वन पॉइंट फाइव, है ना। ये मोटा हिसाब आपको समझ में आ गया होगा, यस समझ में आ गया, है ना। अभी देखो चौड़ाई की बात करते हैं, चौड़ाई भी मुझे साइड से देखने पे क्या दिख रही है, बोले अगर ये चौड़ाई इधर साइड से देखूंगा, इधर तो दिखेगी नहीं, है ना, थोड़ा ऐसे घुमाएंगे तो ऐसा दिखेगा। तो इधर से भी आपके पास क्या है पांच सेंटीमीटर, इधर से भी पांच सेंटीमीटर इसकी थिकनेस जा रही है, अंदर पानी भरा हुआ है इसके अंदर, तो अभी आपके पास क्या है पांच और पांच दस हो गया, है ना। तो दस सेंटीमीटर तो केवल मोटाई ले रही है यार इसकी, और दस सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करोगे पॉइंट वन हो जाएगा, तो इसमें से फिर पॉइंट वन कम कर दो तो ये कितना हो जाएगा वन पॉइंट टू। तो मतलब डेप्थ जो आ रही है वो वन पॉइंट फाइव इंटू आपके पास क्या है वन पॉइंट टू की आ रही है, है ना। अब आप इसका इस्तेमाल कर नहीं सकते, इसका इस्तेमाल कैसे कर दोगे यार, मैं यहाँ पे क्वेश्चन मार्क डाल रहा हूँ, है ना। अभी अंदर की जो चीज आएगी ना वो, और इसका फर्क उस मोटाई, उस तली की मोटाई आ जाएगी, है ना। ये किसके बराबर है, बोले ये आपके पास इसके बराबर है, है ना, नौ सौ आपके पास लीटर के बराबर। अच्छा नौ सौ लीटर को मीटर में चेंज करना आपको आना चाहिए, तो थोड़ा सा यूनिट कन्वर्जन का ज्ञान आपके पास होना चाहिए। अगर आपने यूनिट कन्वर्जन का ज्ञान नहीं लिया हुआ है तो dj sir classes के यूट्यूब चैनल पर ये क्लासें भी पड़ी हुई है ना। कंटेंट बहुत कुछ है, बस पढ़ने वाला चाहिए, है ना। अभी जो है हमें क्या चाहिए, आपको वो वर्दी दिलानी है जिस वर्दी की आपने सपने देखे हैं, है ना, उसमें हम तो प्रसन्न हो जाएंगे। आप जो है dj sir classes के यूट्यूब चैनल को ढूंढिए, वहां पर ये आपके इकाई वाला जो चैप्टर है वो पढ़ा होगा। आपको पता होना चाहिए कि आपके पास एक हजार सेंटीमीटर क्यूब जो है वो एक लीटर के बराबर होता है।
एक हजार सेंटीमीटर क्यूब जो है एक लीटर के बराबर होता है। और अगर ये नहीं तो आप क्यों समझ सकते हो कि एक मीटर क्यूब जो है वो आपके पास क्या होता है, एक हजार, एक हजार आपके पास क्या है, लीटर के बराबर होता है, है ना। एक मीटर क्यूब में जो है वो एक हजार लीटर पानी आता है, ये आपके पास क्या है, वैल्यू होगी। अब आप देखना आपको क्या चाहिए, यहाँ पर नौ सौ चाहिए, है ना, तो बस इधर आपके क्या है, आप नौ सौ कर दो तो इधर भी आपके पास नौ सौ हो जाएगा। मीटर क्यूब में चाहिए ना, मीटर क्यूब में वैल्यू, ये इधर देख लो यार, इधर को इसको इधर ले आओ, एक बटा एक हजार, एक हजार मीटर क्यूब बराबर एक लीटर। लेकिन आपके पास एक लीटर नहीं है, आपके पास कितना है, नौ सौ लीटर है, है ना। तो जब आप इसको नौ सौ करोगे ना तो बस कुछ मत करना यार, इसको भी नौ सौ कर देना, तो आपके पास ये हिसाब किताब आ जाएगा ये, है ना। तो बस इसको किससे कंपेयर करना है, इसको इससे कंपेयर करना है। अगर आपको ये आता था तो फिर डायरेक्ट पॉइंट नो टिका देते। अगर आपने देख लिया कि यार ये आ रहा है एक हज़ार आपके पास जो है लीटर पानी आता है, it means आपके मीटर के अंदर ये पॉइंट नाइन हो जाएगा, तो यहाँ पॉइंट नाइन कर सकते थे। लेकिन चूंकि अगर आपने पहले नहीं पढ़ा है इस चीज को तो पहले पढ़ना यार, है ना। इकाई वाला चैप्टर थोड़ा ढंग से पढ़ना, यूनिट कन्वर्जन अच्छे कैंडिडेट को आना चाहिए, है ना। ये बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत नॉर्मल सी बात है। चलो तो अभी आपके पास क्या हो जाएगा, यहां से हम देखेंगे ये वैल्यू आपके पास ये आ जाएगी, है ना। अभी क्वेश्चन मार्क का मान निकालना है, तो ये देखो जीरो पॉइंट नौ और वन पॉइंट आपके फाइव और वन पॉइंट टू, ये पॉइंट से पॉइंट टू आउट हो गया, तीन से तीन बार और तीन से ये चार बार, ठीक है ना। इधर आपके पास देखो अगर मैं इसको हटा दूं तो ये दो बार, है ना। तो वैल्यू कितनी आ रही है, एक बटा आपके पास एक बटा दो, वैल्यू कितनी आ रही है एक बटा दो, और एक बटा दो का मतलब है आपके आधा मीटर, आधा मीटर का मतलब कितना हो गया पचास सेंटीमीटर। पचास और तिरपन का फर्क कितना होगा, पचास और तिरपन का फर्क आपके पास तीन होगा, तो आंसर आपके पास क्या हो जाएगा तीन। ये वाला विकल्प आपके राइट होगा, बाकी वाले विकल्प अपने आप गलत हो जाएंगे। क्लियर है ना। आधा मीटर का मतलब क्या होता है, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, आधे मीटर में पचास सेंटीमीटर, वो कितना कह रहा है तिरपन सेंटीमीटर ऊंची है। तो जो चीज मुझे बाहर से तिरपन दिख रही है और अंदर से पचास दिख रही है, वो आपके तीन, मतलब उसकी तली जो है ऊपर तो खुला हुआ है ना यार वो, इसका मतलब उसकी तली जो है वो कितनी हो गई, तीन सेंटीमीटर मोटी उसकी तली हो गई, है ना। चलो आगे बात करते हैं अपन, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। दो वर्ष पूर्व किसी परिवार के पांच सदस्यों की औसत आयु आपके पास क्या है, अठारह वर्ष थी एवरेज, है ना। तो आप बताओ पांच लोग अट्ठारह के हर आदमी, तो अट्ठारह इंटू आपके पास क्या है, कितना हो जाएगा, अट्ठारह इंटू आपके पास पांच, कितना हो जाएगा, अट्ठारह पंजे नब्बे, नब्बे वर्ष, मतलब उस पांचे जो है उनकी आयु का योगफल मेरे को कितना मिल गया, नब्बे वर्ष मिल गया। क्लियर? पहली लाइन में अगर आपको समझ में आता है कि औसत क्या होता है, बोले औसत राशियों का योग बटा उनकी संख्या होती है। औसत क्या होता है, बोले राशियों का योग बटा उनकी संख्या होती है। तो औसत को यदि आपके क्या है उनकी संख्या से गुणा करते हैं तो उन पदों का योगफल आ जाता है, है ना। अभी मैंने करके रख लिया, काम आएगा मेरे ये। परिवार में एक नए सदस्य के आने से, आ गया परिवार में एक नया सदस्य, आ जाने से औसत आयु अब भी वही है, एवरेज नहीं बदला यार, है ना। ये बहुत तगड़ी बात हो गई, नया बंदा आ गया, एवरेज नहीं बढ़ा, तो आपके पास क्या है, औसत आयु वही है। नए जुड़े सदस्य की वर्तमान आयु वर्षों में कितनी होगी, नए जुड़े सदस्यों की वर्तमान आयु वर्षों में कितनी होगी। अच्छा मुझे बताओ, ये दो साल पहले सम ये चल रहा था, तो दो साल बाद इन पांचों लोगों की आयु में दो दो साल का इंक्रीमेंट लगेगा कि नहीं लगेगा? बोले हाँ गुरुजी लगेगा, है ना। और अगर ऐसा होगा तो आप बताओ पांच इंटू दो मतलब दस साल बढ़ जाएंगे, तो ये आपके पास क्या है, प्लस दस साल बढ़ेंगे और ये टोटल सम जो है वो कितना हो जाएगा आपके सौ वर्ष हो जाएगा। तो इसका मतलब ये पांच लोग वर्तमान में सौ वर्ष का सम लेके बैठे हुए होंगे। लेकिन आप बताओ नया बंदा एक और आ गया है और नया बंदा आते से लोग कितने हो गए, छह। एवरेज बोल रहा है क्वेश्चन कि एवरेज नहीं बदला यार, एवरेज तो यही रहा हमारा अट्ठारह वर्ष ही रहा, है ना, अट्ठारह वर्ष ही रहा। इसका मतलब छह लोगों का सम कितना हो गया, बोले छह लोगों का सम जो है वो वन जीरो एट हो गया। अब बताओ अभी वर्तमान में तो सम कितना बता रहा है, बोले सौ, यहाँ कितना बता रहा है एक सौ आठ। तो ये आठ का फर्क किसने डाला, बोले ये आठ का जो फर्क डाला है वो नए मेंबर ने डाला है जो यहाँ हिसाब किताब में मिसिंग है, है ना। यहाँ पांच का हिसाब है, यहाँ छह का हिसाब है, दोनों फर्क जो है, इन दोनों का फर्क जो है वो तीसरा नया आने वाला सदस्य, इसका मतलब नया आने वाला सदस्य जो है वो आपके पास कितने का हो जाएगा, आठ का हो जाएगा। ये आपके पास जो भी नया बंदा आया ना उसमें परिवार में, वो आपके आठ वर्ष का होगा। आसान सा क्वेश्चन ही था, है ना। तो औसत पढ़ के जाना जरूरी है। पिछली कल के सेट पेपर में भी औसत का क्वेश्चन आया था, आज भी आया है, है ना, एवरेज पढ़ के जाना। उसके बाद देखो आगे बात करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर चौदह। ए की आय बी की आय से 35% अधिक हो तो बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत निकटतम पूर्णांक तक शुद्ध, है ना, कम है, ये आपको बताना है। तो एक बात बताओ यार, आप बताओ पांच परसेंट का वैल्यू आप जानते हो? आप बोलोगे यस सर पांच परसेंट का वैल्यू तो दुनिया जानती है। पांच परसेंट आपके पास क्या होता है, एक बटा बीस होता है। तो आपको पता होगा पांच को सात से गुणा करने पे पैंतीस हो जाता है। बोले हाँ गुरुजी पता है।
तो आपके पास क्या हो जाएगा, पैंतीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू जो है वो सात बटा बीस होगा। अच्छा याद है पैंतीस परसेंट का डायरेक्ट फ्रैक्शन वैल्यू, तो बहुत अच्छी बात है। जैसे अभी मुझे नहीं पता था तो मैंने गर्मा गर्म तैयार कर लिया, बिल्कुल गर्मा गर्म है, तड़का मार के निकाला है मैंने अभी इसको। पैंतीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू आपके पास ये होगा। अब देखो लैंग्वेज सुनते हैं, ए की आय बी की आय से पैंतीस परसेंट अधिक है, ए पैंतीस परसेंट ज्यादा है, है ना। तो अगर टेक्निकली बोला जाए तो सौ और पैंतीस एक सौ पैंतीस परसेंट हो जाए, लेकिन उधर एक सौ पैंतीस बड़े आंकड़े हो जाएंगे, मुझे आंकड़ों को बड़ा नहीं करना है, आंकड़ों को छोटा रखना है, है ना। तो अभी बोल रहा है कि बी की आय ए की आय से कितने परसेंट आपके पास क्या है, कम है, ये निकालना है। अच्छा बताओ, बीस के मुकाबले अगर सात ज्यादा करोगे तो वैल्यू सत्ताईस होगी कि नहीं होगी? बोले हाँ सत्ताईस हो जाएगी, सत्ताईस हो जाएगी, है ना। आपके पास क्या हो जाएगी, सत्ताईस हो जाएगी। अब आप बताओ, अगर कोई किसी से ज्यादा है और कोई किसी से कम है तो वो कम ज्यादा वो फर्क ही होता है। जैसे उदाहरण के तौर पर आप समझना, इस बात को समझना, है ना। जैसे कि मान लो ये चश्मे की डंडी और ये इतना सा है, इन दोनों में अंतर कितना आ रहा है ये। अब बताओ, मैं आपसे कह रहा हूं कि ये ये वाला इससे कितना कम है, बोले ये। मैं बोलूं ये वाला आपके इससे कितना ज्यादा है, बोले ये। तो फर्क तो वही है ना यार, साथी का तो फर्क है। बोले हाँ साथी का फर्क आएगा यार, पागल बना रहा है जबरदस्ती का, है ना। तो बी की आय ए की आय से कितने परसेंट आपके पास क्या है, कम होगी, फर्क आपके पास सात ही होगा। और चूंकि आपके पास क्या सत्ताईस के रेस्पेक्ट में पूछ रहा है तो सत्ताईस के रेस्पेक्ट में ये हो जाएगी, और इसको आपके पास क्या है, गुणा कर देना, है ना, सौ से गुणा कर देना। तो अभी आपके पास क्या वैल्यू ये आएगी, और इसका हिसाब किताब आप निकाल लो यार, है ना। तो क्या आएगा इसका हिसाब किताब। अच्छा देखो सिंपल सी बात है, जब आपने इस टाइप के क्वेश्चन किए थे, है ना, तब क्या हुआ था मैं आपको बताता हूँ। आप देखो, एक अगर दस परसेंट ज्यादा था तो जो आपके कम वाला था वो इससे कम उत्तर आ रहा था। अगर इसने कहा था बीस परसेंट आपके पास ज्यादा तो उत्तर इससे कम आया था। अगर इसने कहा आपके पास क्या तीस परसेंट ज्यादा तो जो कम वाला आया था वो इससे कम आया था। तो एक बात तो क्लियर है यार, आंसर इससे कम आने वाला है, जो भी आने वाला है इससे कम आने वाला है, है ना। ये आपके पास क्या है, वैल्यू इससे कम आने वाली है, और यहाँ पर ये नहीं होगा, इससे कम होगा। अभी कम कितना होगा ये आपको बताना है, है ना। तो यहां से आपके पास क्या, इसको सॉल्व करोगे तो वैल्यू ये चिपक कर आएगी। हाँ करके देख लो, निकटतम में आ रहा है और कोई ट्रिक व्रिक तो नहीं लगेगी आपकी, आप सीधे भाग लगाओ इसके अंदर तो ये वैल्यू चली जाएगी, है ना। अभी आपके पास क्या दो बार जा रहा है, है ना, दो बार जा रहा है, और फिर जो बचेगा आप लगाना ये, बाकी ये दो और ये तो कम हो जाएगा, साफ ही दिख रहा है यार इधर, या फिर यूं देख लो यार, है ना। इसका आपके पास क्या ये ये वन परसेंट वैल्यू है ना, ये आपके पास क्या है, ये वन परसेंट, ये टेन परसेंट वैल्यू सत्तर आ रहा है इसका, है ना। और रुको जरा यार, क्वेश्चन गड़बड़ है क्या? नहीं नहीं सही है।
एक मिनट रुको जरा। बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत आपके पास क्या है, कम है। बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत आपके पास क्या है, कम है, ए की आय से, और ए की आय बी की आय से आपके पास इतनी सत्ताईस, हाँ तो सत्ताईस के मुकाबले निकालना है ना सात, हाँ ठीक है, हाँ तो ये वैल्यू आएगी आपके पास, है ना। चलो क्लियर है बात। तो आंसर आपके पास क्या है, छब्बीस वाला आ जाएगा। इसके बाद देखो अगला, ये आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन होने वाला है, है ना। तो अभी आपके पास क्या है, छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसे बारह दस ग्यारह से विभाजित करने पर शेष क्रमशः जो है ग्यारह नौ दस प्राप्त हो। मतलब देखना, जब मैं आपके बारह का भाग लगाऊंगा ना तो रिमाइंडर ग्यारह बचना चाहिए, जब मैं दस का भाग लगाऊंगा तो रिमाइंडर नौ बचना चाहिए, जब मैं उस संख्या में आपके पास क्या है ग्यारह का भाग लगाऊंगा तो रिमाइंडर आपके पास क्या है दस बचना चाहिए, है ना। इधर देखो एक बार लिख लेते हैं अपन, ये आपके पास बारह है, ये आपके पास दस है और ये आपके पास ग्यारह है। जो शेष बचेंगे वो भी एक बार लिखो, है ना। ये आपके पास कितना है, ग्यारह बचने की कह रहा है, यहाँ पे नौ बचने की कह रहा है और यहाँ पर आपके दस बचने की। आपको नहीं लगता यार इससे इसका फर्क एक कम आ रहा है? बोले हाँ गुरुजी एक कम आ रहा है यार, यहाँ भी देखो माइनस वन है, यहाँ भी माइनस वन है और यहाँ भी माइनस वन। क्लियर? मतलब पता है क्या है, आपने क्या करना है, इनका एलसीएम निकालना है। अभी वो एलसीएम जो निकालोगे उसमें अगर इसका भाग लगाओगे तो पूरी पूरी बार जाएगा, रिमाइंडर जीरो बचेगा। इसका भाग लगाओगे पूरी पूरी बार जाएगा, रिमाइंडर आपके पास क्या है, जीरो बचेगा। इसका भाग लगाओगे तो रिमाइंडर जीरो बचेगा। लेकिन हाँ, अगर उस संख्या में से एक आपने कम कर दिया, अभी रेस्पेक्टिवली रिमाइंडर यहां पर नौ बचने वाला है, यहाँ ग्यारह बचने वाला है, इस पर भाग लगाने में नौ बचेगा, इसका भाग लगाने पर ये बचेगा। करके देख लेना प्रैक्टिकल, है ना। और अगर आपने लसप, एलसीएम एंड एचसीएफ वाला चैप्टर बहुत प्यारे तरीके से पढ़ा है, बहुत ही खूबसूरत तरीके से पढ़ा है, तो ये बहुत छोटी बात होगी आपके लिए, है ना। और यहाँ पर आप क्या करोगे, इसका एलसीएम निकाल, एलसीएम निकालना बड़ा आसान काम है यार। इसका इसका एलसीएम बोले दुनिया जानती है गुरु जी, इसका एलसीएम तो साठ होता है, है ना। बारह और दस का एलसीएम, अच्छा इसका एलसीएम निकालने में हो सकता है आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा हो, लेकिन इन दोनों का एलसीएम निकालने में किसी भी बच्चे को प्रॉब्लम नहीं आएगा, साठ होता है। अब आपके पास क्या है, इसको इससे गुणा कर दो, तो गुणा करते से क्या आ जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगा सिक्स सिक्स आपके पास जीरो, और इसमें से एक कम कर दो तो आंसर क्या हो जाएगा सिक्स फाइव नाइन। कहाँ पड़ा हुआ है यार सिक्स फाइव नाइन, ये रहा सिक्स फाइव, ठीक है। तो ये विकल्प आपके पास क्या हो जाएगा, राइट विकल्प होगा। I hope आज का प्रैक्टिस सेट आपको बहुत अच्छा लगा होगा और आपने सीखा होगा यार कुछ, ठीक है। इसके अलावा एग्जाम से पहले आपको ये भी समझ में आने लग गया होगा कि क्या क्या पढ़ के जाना है, कितना पढ़कर जाना है, लेवल क्या रखना है। तो कई बार क्या होता है, आदमी दसवीं पास भर्ती के लिए जा रहा है और पढ़ के आ रहा है सीजीएल लेवल का, है ना। अब आप बताओ यार, टेंथ पास लेवल, टेंथ पास वाली भर्ती के लिए आप जा रहे हो और ग्रेजुएशन लेवल पर जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो आप कर रहे हो, तो यार मैं आपके प्राण पीने के लिए थोड़ी हूँ यार, है ना। मैं आपको परेशान करने के लिए नहीं हूँ यहाँ पर, मैं आपकी समस्या का समाधान करने के लिए हूँ। तो जितनी आवश्यकता है सब्जेक्ट को, विषय को, उस तरीके से पढ़ो, उतना ही पढ़ो और जितना पढ़ो उसमें सौ प्रतिशत परफॉर्म करो। ये हमारा उद्देश्य होना चाहिए। ये नहीं कि आपने पढ़ा था लिया, वहां आया पांच परसेंट और उस पांच परसेंट का भी फिफ्टी परसेंट आप परफॉर्म कर कर आए, टाइम और खराब हो गया, लड़का हताश और निराश हो गया कि यार पढ़ा तो इतना कुछ था, आया कुछ नहीं। अरे भैया जो पढ़ा था वो ग्रेजुएशन लेवल का था, है ना, पढ़ना क्या था, टेंथ लेवल का पढ़ना था। यही फर्क होता है बस, है ना। अगर आप ग्रेजुएशन लेवल पर बात कर रहे हो तो फिर ग्रेजुएशन लेवल पे जाओ, और अगर आप आपके पास क्या आपका लेवल पुअर है तो आपके कांस्टेबल का लेवल इतना नहीं आ रहा यार, दोनों तीन सेट हो गए, अभी तीसरा सेट चल रहा है और तीनों सेट में आपने देखा होगा लेवल बहुत नॉमिनल सा लेवल आ रहा है। लड़के को अगर हल्की फुल्की भी मैथ आती है ना तो पंद्रह में से पंद्रह आराम से करके जाएगा। रॉकेट जैसी मैथ आती होगी ना तो दुनिया में आपके कोई ताकत नहीं जो पंद्रह में से पंद्रह उसके रोक ले, है ना। तो आज के लिए इतना काफी है, बाकी की बात जो है वो हम अगली क्लास में करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हो ना और ये वीडियो आखिरी तक देख रहे हो, एक लाइक तो बनता है बॉस, है ना, और एक प्यारा सा कमेंट जो है वो भी आप ड्रॉप करके जाइएगा, ठीक है। मैं आपके कमेंट पढ़ूंगा, आपके कमेंट से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है, मुझे प्रेरणा मिलती है, है ना, कि भाई यार मैं और अच्छा आपके पढ़ाऊँ आपको या आप लोगों की आपके हेल्प करूँ, ठीक है ना। तो एक कमेंट जरूर ड्रॉप करके जाइएगा। इसके अलावा जो है अभी अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, पढ़िएगा और याद जरूर करिएगा, ठीक है ना। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत।